शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें ऊजयों थो हैसा फ्राओव कारतो अजयों खुप ग्रयां कि वां सम पूलें लまだ बदुीजर कीृ rhydsk depende जोज़ा लग अज़ाए तो अकुर्ट फार अच्छेश्च्छ अब इन्दिया किनी अच्छी है ना तो चुडे निख ए तिस अंदर लगीर तो चुटने नाए, नाए नाए चुटने जोरावर जरनेल ना जिन्देगी में सिर्फ दौलत लूटी है वहू बेटियों की जत नहीं समझा मशे मशे माफ कर दो सर्दार माफी हम से नहीं इस लड़की से मांग जिसकी जत पे तू हाथ डाला रहा माफी मामुली लड़की स little मैं कहता हूं मांग मांग जरवर मैं कहता हूं माफी मांग माफी मांग जरोवर यह माँ बहनों की जद कल उटे रहा है आज के बाद यह जलील आदमी हमारी किरों में अजर नाने पाए आज हमका विश्वास हो गया कि हमरे बात हमरी बंदूग उठाने वाले हाथ मजबूत हो चुके हैं तोहार जैसा बाप हमने आज तक नहीं देगा जोन अपने ही बेटे के हाथों में कलम की जगे बंदूग देदी वह इसलिए केस बीहड मां जिन्दा रहने के लिए कलम के नाही बंदूग की जरुवत पड़ा थे लेकिन याज रखियो इस वीराने को तुम हमरे बेटे की तकदीर में लिख दो यह कभी नहीं हो सकत समझें ठगरायन तुसे अतनी बार का है कि मात यसे पत्थर फोड़नी की कोशिज मत किया कर तु कुछ भी कह ले डाकू का बेटा डाकू ही बनेगा फुलीस ऑफिसर कभी नहीं बन सकता तो हर बात ते एक अच्छा किसान रहा फिर तुम डाको कैसे बन गए है करम ही इंसान का धरम है बहुत अच्छे ठीक से लिखियो करम ही इंसान का धरम है करम ही इंसान का धरम है तु अच्छा जो रहा वा तु पागल होई का वाका अरे पागल तो तुमारा घमंडी ठाक हो रोगया है उस जो टेके की गाव वाली के लिए उसने मेरी बेज़े दिखी जब जब घर लटके आएगा उसकी खुद की बीवी की इसत लुट जगे होगी एक कदम भी आगे बढ़ा है तो कि जान से माठा लोगी जला गोली मेरी जान जाने से पहले तेरी अपनी आउलाद की जान जाएगी मॉत्य। कि भालाष पालाष चार मॉत्य। कि मॉत्य। कि प्रिवrist तालाष तो खुदück ङ्याएग। कि विताना खूलाष तो तुद तुद तुदद जाकुद तरफ तरफ चाल वा तरफ ने वा कि बचाने निए पिर जुट गई फर्पाद हो गए मेरे सुराज को जो रावर उठाके लेगा तकिसी बीतरा ओपिपचा लो ओपिपचा लो टाकुद थाकुद पर नमार चाल के पर दो Zoraver! Zoraver! Racioo! Inspektrums, inspektrums, inspektrums! डाकू जर्रेल सिंगा साथी जोरावर सोनापुर गाल में रज्जो बाई के कोठे पे है रज्जो बाबा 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 गाउसे खबर आई है कि हमारा सुरेच बुलिस्थाने में है सग्राम सग्राम मैंने सुनाता कि मुझे गिर्फतार करने के लिए सरकार ने किसी मर्द को तायनात किया है मगर एक बच्चे का सारा लेकर मुझे गिर्फतार करने वाला कभी मर्द नहीं हो सकता चर्नेल सिंग मेरी मर्दांगी का सबसे बड़ा सबूत यही है कि तुम अभी तक जिन्दा हो वरना वरना वो च्छाती तुम्हारे पास नहीं है जो इन सब की गोलियों का लोहा परतास्त कर सके तो आगे बड़ और गिर्फतार करने मुझे जब तक मेरा बेटा तुम्हारे पास है मैं तो अत्यार रखते वे भी नहत्ता हूं अगर यहां एक डाकू आता तो जरूर करिफतार कर लिया जाता मगर एक बाप आया है जिसका बेटा खो गया है तुरैज आओ बेटे देखो तुम्हारे बाबा तुम्हें लेने है इस्पेक्टर साहब जनलाज की मुलाकात हमेंसा याद रखिए कि कौनो मर्द से मुलाकात हुई रही माभवानी की कसम जिन्दगी वेके तमना रहेगी कि करमाउत आए तो तुम्ही गोली से आए कौनो बुजदिल की गोली से नहीं संगराम सिंग्छ आठ रडाकों को छोड़ देना आखिरसे तुम्हारा मतलब क्या है मेरा मतलब है सर के जुर्म करना दिमागी बीमारी है और इसका इलाज सक्ती से नहीं नर्मी और भरोसे के जरीय किया जा सकता है मुझे तुम्हारे लेक्टर के नहीं, एक्शन की जरूरत है, 24 घंड़े के अंदर-अंदर, क्या कुछ अर्नेल से अंगर अफतार होना ही चाहिए, इस माई और, अडर्स्टार्ड़? येस सर, करम ही इंसान का धरम है, करम ही इंसान का धरम है, ठाकूर, हमार सुरज बड़े स्कूल में जाएगा, खूब बड़ेगा, देखना, मैं इसे पुलिस का सबसे बड़ा अपसर बनाओंगी, और, और हमार सुरज जब पहली बार पुलिस की वर्दी पहन के आएगा ना, हुअ, तो हम दोना उसे चलीट करांगे, चमपा तो ये दिन में सबने देखना कब बंद करेगी ? सब्सक्राइब पुलिस अब चार उतर हमसे घेर जे कि अ आधा कुषा तो है हमरी कसम हम तो है नहीं जाने पर नहीं जाने देंगे और अधार की बियाड में आकर कोई उसे ललकारे ये थाकूर को भी सब्सक्राइब कर सकते हज़ा चमपा यह यह थाकूर तो कर दो कर दो कर दो कि तुम चारों तरफ से पुलीस के घेरे में लिए जा चुके हो अधियार फेक दो और अपने आप को कानून के हवाले कर दो मैं कोशिश करूंगा कि तुम है और तुम्हारे साथियों को कम से कम सजा मिले परना अपनी और अपने साथियों के मौत के जिम्मेदार तुम खुद होगे कै कै कर तुम्हारों के तुम्हारों कि खुम मैं शोली होगे तो çekा कर चा सब कर छुम कbbि यूए阅 भ्यारों के खुम्हारों के कि अपने यदूद actरे경 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है कि कि अपर गए है कि अपर विभूढ है कि मैं फर लिए दुनिया काईगी की की करना चाहिन दो चुक्ष निरे ह इन चाहिन तुमराव के तांथने करेक लूजा में सब्सक्राइब छिल एचाहिए हर्ण हर चपा चपा रखो रहा है हमारे सूरज को इक गली वर्ती और बंदुक के साथ इसे तो रखना उसे उसे ऐसा एक सूरज बनाना ऐसा एक सूरज बनाना जो हमेशा चमकता रहे ठाकुर तुम मुझे बचन देते हो न मुझे अपले जैसे कभी नहीं बनाना ठाकुर कभी चपा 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 बाबा किस की बेटी है आप? बोलो न पापा की पापा की बेटी है मामी की नहीं है न? हाँ यह ला जाओ जाओ खेलो क्या बात है मिस्सिर संगराम सिंग आज सुबसे परेशान नज़र आ रही हो यह खत किस का है? दाकू जर्नल सिंग का मेसेज आया है वो आपसे बिहड में बवानी मा की मंदिर में आके लिए बिना हत्यार मिलना चाहता है जर्नल सिंग जर्नल सिंग जर्नल सिंग तुमने मुझे बिना हत्यार अकले बुलाया मैं अकेलाया हूँ तुम अकले आखको इंस्पेक्टर गर में तो हमेशा के लिए अकला हो गया चर्नल सिंग हार गया इंस्पेक्टर मौत ने उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा साहरा छीन लिया वहाथ जो हमेशा मेरे दावन से गुनाहों की दाग मिटानी की कोशिश किया करते थे वहाथ चिता की आग में जल्क राख हो गया I'm sorry लेकिन मुझे यहाँ क्यों बुला अपनी बीवी को दियो वचन ने बाने के लिए मैं अपने आपको तुम्हारे कानून के हवाले करने आया हूँ क्या है जुक्टर जब ठीक आ करती थी डागों की तक्दीर विधाता की कलम से ने बलके बंदो की कोली से लिखिये होती है ठीक आ था उसने उसे तुम्हें गवाँ चुका अगर उसकी निशानी को नहीं खोना चाहता एक बात बताव इंस्प्टर अगर मैं अपने आपको तुम्हारे कानून के हवाले कर दूँ तो तुम्हारा कानून मेरे बेटे के साथ क्या सुलुक करेगा कानून तो सरफ इंसाफ करेगा और जहां तक तुम्हारे बेटे का सवाल है उसके साथ सुलुक मैं करूंगा पाप जैसा मैं उसे डाको नहीं इंसान बनाऊंगा उसके हाथ में बंदूक नहीं कलम थमाऊंगा पर आपने सारी संद्गी चुर्म किये पेटा बढ़ा होकर सारी दुनिया के साथ इंसाफ करेगा मुझे एक वचन दे इस्पेक्टर मेरे बेटे की जिंदेगी की खिताब में आज के बाद मेरे नम कभी नहीं आएगा बादा करो इस्पेक्टर मैं बादा करता हूं है खाय कि पिर शवी सकती है आज कि आयो झाल लूब कर दो दो भी के अुल्ड़ डिल्ड़ दो भी ज जो राद हुई हुई है कर दो प्राद है कर दो दो बदू में गया गही है कर दो दो में पनलब जो दो च के अ प्रफ़ से एंप कर दो कि यही मैं नहीं तर के लिवर को दon पंदोडिय के आंद intelligence कि अजल ुई इप care य데 इ WAY that कर दो face तबसा ही कि बर्या कि बर्वा Cities कि फिर वे उगर, दिख वे ख्वाज cheating कि दो है कि बड़्री है कि फिर शानकिछ कर दो कि अ कर दो बादा कि अ और अ जनल संग कि संग्राम सिंग आप परसोबाद कहीं कहीं मेरे सूरज को तो कुछ नहीं हुआ न क्या बात करते जनेल सेंग मेरे होते हुए तुम्हारे बेटे को कभी कुछ हो सकता है क्या मैं तुम्हें यहां से परोल पर ले जाना हूँ तुम्हारी बर्सों की तफस्या आज पूरी हो गई तुम्हारा बेटा सूरज पुलीस अफसर बन गया है चैनल सिंग्ग कैसे रहे हो कुछ नहीं पुराने जखम याद आदे दुखों की आदत पड़ चुकी है ना सारी जिन्दगी मायूसी के अंधेरों में गुजर गई अचानल खुशियों का सुरज सामने आएगा तो आंखों से आंसों की जगा खुन में नेकलेगा जब खुशी का दिना तो हिम्मत हार गया है संग्राम सिंग्ग अगर ऐसा कुछ हुआ तो मिच्छ समा लेना समा लेना भाई पुलीस ट्रेलिंग स्कूल के सबसे होनार स्टूडेंट श्री संग्राम सिंग के पेटे सूरज सिंग्ग जो इस बैच में अवल आए है उनको हमारे महकमे की तरफ से सोड आफ ऑनर दी जाती है सूरज सिंग सबस्थ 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 प्राइब चीटरा मेरा बेटा इस्पेक्टर बंकिया पाज मेरा बेटा इस्पेक्टर बंकिया मेरा सुरेच पहली बार पुलीस की वर्दी पहन के आये खला तम दोना उसे सलूट करेंगे मुबारुक सुरेच और दूसरे स्थान पर आये है श्रीप बर्दीन बारिक के बेटे प्रफुल बारिक तीसरा स्थान भी आजाता है आप मुझे सलूट क्यों कर रहें बाबा पिटा मुझे मा को सलाम कर रहा था जिसने तुम्हे जनम दिया लीजिये मैं हैंसम यंग ब्रदर आपकी ये बहन आपका ये ड्रेस अपने हादों से आयन करके लाई है क्योंकि आज आपके ड्यूटी का पहला दिन है और आपकी ये ग्रेट सिस्टर आपको आशरवात देती है कि आप ये ड्याडी की तरह बहुत बड़े ऑफिसर बन जाएंगे अरे ओ चुटकी बड़ा अफसर तो मैं बनी जाओंगा आपकी दुआ से पहले आप मुझे ये बताइए कि आपने मेरे ड्रेस पर बिल्ले लगाय या नहीं क्यों ने लगाये वेरी गुट सुरज क्यानून के जिस रास्ते पर आज से तुम कदम रखने वाले हो वो रास्ता बहुत कटन है उस रास्ते पर चलते वक्त तुमारे कदमों को तौलत की जंजीरों से चक्रा जाएगा तुमारे रिष्टे तुमारी कमजोरी बना दिये जाएंगे और तुम्हें चांद से मात देने की थम्की भी दी जाएगी लेकिन अगर तुम इन सब चीजों को ठुकरा कर आगे निकलोगे तो मन्जल तुमारे सामने होगी डैडी मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं अपनी आखनी सास तक कानून की हिफाज़त करूँगा बेस्ट अब लुक्त थैक्यों डैडी बेटा बगवान तुछी तरक्की दे में, जाइडर कर आखने बेफ फुद्द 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 7 कि योछी ने पिंस jakiś थाओश्वान ईया baru उब उली योचे ल静क रज़ के तुमी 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 वीफ hakkे पॉन्ले अग्ट गुड मारनिक सर्क जाराम जी एक्सुस्मी सर्क वो कल राइट ड्यूटी जरा है इंस्पेक्टर शर्मा इड्यसर्विस सिर्ड कर दो यह कंप्लेंट बुक खाली क्यों आप तो जानते हैं सर यह कंप्लेंट बुक एक क्राइम रिपोर्ट होती है जिस इलाके में रामराज्य है वहां कम्प्लेंट कौन करेगा जल, जल, जारू बना, यह जागू दादा की बस्ती है, यहां पोलीस वालों से क्याद रणा जगुद दादा हुआ है आएगी तो राज करेगी तो जगुद दादा की बस्ती है और जगुद दादा का जिसमें दिलाता है वो उसके साथ खेलता है मैं पुली सेशन में जाके तरी कमचेल लेगांगी तो विकाव चीज होती है और हर विकाव चीज हम पहले से करीद लेते हैं अर्या हाँ अर्पुलीस वाला विकाव नहीं होता अर्पुलीस वाला विकाव नहीं होता है अर्पुली तुमत्थली विकाव शुमत्थली अर्पुलीक्त क्राव बान्रा विकाव possible ब Bryce बदाद कर的 क्रूबड़ पिकाव चीज्यभी कि लुड़ोब लुड़ोब बाइव! यह रहा तुम्हारे रामराज का पहला रावन शर्मा आज से कंप्लेंड बुक लिखना शुरू करो आपने अच्छा ने किया सर इसका बॉस बड़ा खता है कौने इसका बॉस इस इलाके का बादशाह है सर मिस्टर शर्मा लगता है आपकी हिस्ट्री बड़ी कमजोर है हिंदुस्तान से बादशाहत 30-35 साल हुए खतम हो चुकी है नहीं सर मेरा मतलब ऐसे मैं तुम्हारा मतलब ऐसी तरह जानता हो शर्मा इस पुलीस टेशन में वही होगा जो कानून की किताबों में लिखा गया है समझें लेकिन सर इस इलाके में आपके उस किताब का नहीं जावर का कानून चलता है जावर कानून चलता है जावर कानून की तरह जावर कानून जावर कानून लाल परी को कले से लगा अरे तिक्रिक के रुए में वंगो उड़ा लाल परी को कले से लगा जवानी है शुम्प एक शाव की उतने की बाहों में जूंके तुगा जूंके तुगा, जूंके तुगा लाल परी को कले से लगा जवानी है शुम्प एक शाव की उसने की बाहों में जूंके तुगा जूंके तुगा जूंके तुगा झाल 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 सब्सक्राइब इन्हें, आए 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 परजा उचएगा आए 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 नूटने बारा आई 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 सिक्रिक के धूए में हो पूड़ा लाई पर इक गने से लगा जमानी है शंपा एक शाम की उसने के बाहों में जूंके तुगा जूंके तुगा अपनी है यारी आई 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 दुनिया से सारी अई आई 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 तिक्रेट के धुए में वां को उड़ा लाल परीकों कले से जगा जो आपी है शुंपा इक्षाम की उधने के बाहों में जूनके तुगा जूनके तुगा आहा काenson के वी मा एक्षाम'' के रादे का एक्षाम सो गरी तुगा जूनके तुगा जुंपा लेया का बस्कान से थे प्लदाए never लेख एक्षाम से गड़ा जुएaron नवो दिशान, नवो दिशान, नवो दिशान, नवो दिशान, निवीने वाला है ठाला है कि बूडत अँछ कर भी सENCE लेक्षब! वेक्षा वेक्षी! भीका मेखिरन, नवेक्षा वाला है कि कानून हुच चलकर हमारे पास आया है। यह इलाका मेरे चार्ज में है जाबर और इसमें जितने भी गैर कानूनी धंदे हैं उनका तालुक कहीं न कहीं किसी न किसी तरह तुमसे है। ह пожए पुरानी कहवत है इंस्पेक्टर सहाव कत्रा-कत्रा समंदर में हिजा कर मिलता है। और मैं उसी समंदर के बाहों को रोकने आया हूँ जाबर मैं तुमसे पहली और आखरी बार कहता हूँ कि आज के बाद तुम्हारे सारे गेर कानूनी धंडे बंद हो जाने चाहिए वरना मैं तुम्हें तबाह कर दूँगा तीन सो बाईस हड़ियों की जोड़ों पर इंसान का जिस्म खड़ा होता है और उतने ही अड़ों पर जाबर की काली दुनिया भी ये जाबर की काली दुनिया है इंस्पेक्टर हमारा एक अड़ा तूटेगा तुम्हारा एक जोड तूटेगा ये वर्दी नहीं कफन है मेरे ले जाबर और इसे पहनने वाले खत्रों से नहीं डरते तो प्रामिस क्यों इंस्पेक्टर इसे देख करता जुब हो रहा है ना ये जाबर के समंदर की सबसे चोटी मचली है जिस पर तुमने का जाल पेका था लेकिन अब अब ये आजाद है हन्जा कौन तुम? क्या चाहिए तुम्हे? तमाम रुपए पैसे और जेवरात मेरे हवाले कर दो परना पैसे भी जाएंगे और जान भी देखिए हम बहुत गरीब हैं बड़े मुश्कित से गुजारा करते हैं हम तुमें पैसे कहां से देंगे? चुपकर फुलन देवी फारन कबड की चाबी दे परना इली जी मेरे तो जान ही निकल गए थी तुम लोगों को अपनी जान की पड़ी है? मेरे तो यहां सूसु ही निकलने बाला थी मेरा प्यारा बिट्टू अंटे अंटे में टक्सी ले आया अच्छा दीदी ओके जी जाजी मैं चलती हूँ इतनी जल्दी काय को जाती कल चले जाना अरे दीदी दो महिने की तो बात है उसके बाद इग्जाम्स कतम और कॉलेज की सिंदगी भी आप दोनों ने इतनी तक्लीफे उठाकर मुझे पढ़ाया है पस उसके बाद आप दोनों आराम करेंगे और मैं नौकरी अच्छा मैं चलती हूँ बाई जीजा जी बाई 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 बिट्टू बाई एंटी अलो एंटोनी स्पेकिंग कल सुबाद सुलेमान सेट के यहां माल पहुंच जाना चाहिए आप फिकर मत करें जाबर साब माल पहुंच जाएगा अलो इंस्पेक्टर सूरज स्पीकिंग इंस्पेक्टर सूरज आज तुपेर तीन बजे पार्सागाव चेकपोस से नामी स्मगलत चाबर कमाल एक गाड़ी में पास होने वाला है चाबर कमाल? मगर आप कौन बोल रही है? आपकी शुपचित्त जाबर साथ हाँ बोलो शर्मा चाबर से इंस्पेक्टर सूरज को खबर मिल चुकी है कि आपका माल पार्सागाव चेकपोस से गुजरेगा इसलिए उसने वहाँ नाकाबंदे करके रखिये नाकाबंदी? हाँ वह क्या होता है? वहाँ से गुजरती हुई हर गाड़ी वो लोग चेक करेंगे अच्छा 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 ऐसी बात है पहरी बार सुनाए ना इसलिए समझ में नहीं आया लेकिन चापर का माल जाएगा जरूर जाएगा सर, हमने हर कार हर ट्रक की तलाशी ले ली कहीं कुछ नहीं मिला सर, लगता है आपको किसी ने गलत खबर दी कहीं कुछ भी नहीं मिला नहीं मेरी इंफॉमेशन गलत नहीं हो सकती गो बाक और चेक ओके सर, चलो एई, नीचे उतरो, तलाशी लेनी है तलाशी हाँ तुम आगे के गाड़ी देखो ओके सर, मैं यहां तलाशी लेता हूँ जाए ने दो कर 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 दो कहा कहा लाज बाज बॉर को बॉर्प बॉर्फ बॉर्बार एप बॉर्फ भी जब है कर दो बार दो अर ओार जाल कर दो, एक टी अुराईर, तो कर दो एक दो जो कर दो सकते हैं। त्रफ्ट प्राइब है अगाले टाज़। झाल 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 तो इंस्पेक्टर तो ने एंथनी को पकड़े लिया जाबर के आदमी को पकड़ने का अंजाम एंथनी मैं तुम्हारी सजा कम करवाने की पूरी कोशिश करूगा अगर तुम कबूल कर लो के तुम जाबर के आदमी हो जाबर काड़ प्रामिस साब आप उन्हें पहले कभी उसका नाम नहीं सुना यह वही नाम है एंथनी जिसकी वज़े से तुम्हें साथ साल की सजा हो सकती है साथ साल हां एंथनी जरा सोचो तुम्हारे बगेर तुम्हारे बीवी और बच्चे का क्या होगा एंथनी जिम्थिया रिसक्टर ठीक कहता है तो बता क्यों नहीं देता कि जाबर का काम तू करता है हमारा क्या हालत है तेरे को क्या पता घर में खाने को भी कुछ नहीं है जब knots क्याने के पीने का कोई तक्लीफ नहीं होगा एंथरी ने तू एक एक ही कहा है जाबर के होते हुए तुम्हें किसी बात की तक्लीफ नहीं होगी ू है ईपनी сाथी की नगी बहुंगशी की प्यार कर मा नलता हो और प्यार करना कोई बुरी बात तो नहीं आओ मुझे मच्चु आऊ मुझे मच्चु मुझे मच्चु तुम्हे 52,000 क्या मैं 10,000 क्या देटाई थे? आओ मुझे मच्चु मुझे मच्चु अगर तुमने चुआ तुद आपको माटा लेगा तुम मेरे पास नहीं आना, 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 तुम मेरे पास नह कर दो कर दो जापर कहा है जापर कहा है मुझे नहीं मालूम पता जापर कहा है वो रंग मैल थीटर की पासवारी कंस्ट्रक्शन कंपनी में गया हुआ है जब कुटा पागल हो जाता है तो उसे मारते ना चाहिए और एंथनी पागल हो चुका है वो तो पुलिसी उसे मार देगी हाहा नाए अलो इंस्पेक्टर सूरस बीकिए इंस्पेक्टर साहब आपका भागावा मुझरमैंतनी इस वक्त रंग महल थीटर के पास जहाँ चावर की बिल्डिंग बन रही है वहाँ मिलेगा जा के देख लिजे अलो इंस्पेक्टर सूरस बीकिए पुलीस और खूनी इस्पेक्टर सूरस ने कुण किया यह जाबर का जादू जब सर चड़कर बोलता है तो पुलीस वाला खूनी और खूनी कवाः बन जाता है शाबार जागिरा थैंक्यू बस अब इंस्पेक्टर सूरस को पुलीस मेडल नहीं हतकड़ी पहनाएगी गवाओं के बयानात और लाश की पोस्ट माटम के रिपोर्ट से यह साबित हो चुका है कि मुल्जिम सूरस सिंग ने अन्थोनी को यह मारत की चट से नीचे फेग दिया था जिसकी वज़े से उसकी मौत हो चुकी थी लिहादा यह अनालत मुल्जिम सूरस सिंग को मेरी मेलोड इन फोटोस का इस केस से कहता लोग है तालुक है यूर ओनर यूर ओनर ये फोटो इंस्पेक्टर सूरज को बेगुना साबित करके असली मुझरिम को फांसी के तक्ते पर चड़ा सकती है क्या आप अदालत को बता सकती है कि ये तस्वीरे आपको कहां से मिली है मिली नहीं यूर ओनर मैंने खुद खींची उस वक्त में वहीं थी जब यहादसा हुआ था और इंस्पेक्टर सूरज सिंग निर्दोश होते हुए भी पकड़ा गया इस नए सबूत की रोश्णी में इंस्पेक्टर सूरत सिंग के खिलाब मुकदमा नहीं चलाए जा सकता लिहादा ये अदालत इन्हें बाएज़त भरी करती है थैंक्यू अनर थैंक यू थैंक यू वेरी मच आज आपने आपने मेरा नाम गीता है हो नहीं चाहिए आज आपने मुझे अदालत में बेगुना थाबित करके मुझ पर ही नहीं बलकि इंसाफ पर भी बहुत बड़ा इसान किया है यह हिसान नहीं मेरा फर्ज है जब तक जिन्दगी रहेगी मैं नाइंसाफी के खिलाफ लगती रहूंगी कमीने तूने मेरी पहन और मेरी जीजा अन्थनी को मारा मैं तुछे जिन्दा नहीं छोड़ूगी जो मर चुके हैं उनकी जिन्दा बेवफूफ करते हैं जो जिन्दा है उनकी फिकर करो सुना है अन्थनी का एक पेटा भी है वो बेटा तुम्हें जिन्दा चाहिए या जावर को चनोती देने का मतलब है मौत को दावत देना हरे इतना नहीं समझती कि तेरे बुड़े बाब के कंधों में अब इतनी शक्ति नहीं रही कि जवान बेटी की अर्थी का बोज उठा सके आप कैसी बाते कर रहे हैं पापा मुझे तो कुछ नहीं होगा आप तो खामखा मैं तेरी एक नहीं सुनने वाला हम लोग आज ये शहर छोड़ देंगे अगर बेटी की जगे बेटा होता तो आप कभी जाते तब क्यूं जाता जवान बेटे का साहरा बाप को जुकने नही नहीं देता तो फिर आप की जा रहे हैं बाबा आपका बेटा तो आपके सामने खड़ा है हां बाबा मुझे आशीरवाद दो बाबा कि जो काम आपका बेटा अदूरा छोड़ गया है वो मैं पूरा कर सकूं भगवान तुझे सुखे रखे बेटा हुआ हो आरीक य कि अबात में शीए शौरा तुम्हारी वज़े से मेरे हातों एक गुंडा बच निकला गुंडे तो तुम भी हो जो मुझे यहां भगा कर ले आए एक शदीफ लड़की को भगाने के जुर्म में मैं तुम्हें साथ साथ की सजा करवाऊंगी इसकी नौबत नहीं आएगी मेंसाब शायद आप नहीं जानती कि मैं खुद एक पुलीस इंस्पेक्टर हूँ अरे जा जा बहुत देखे तुझ जैसे पुलीस इंस्पेक्टर वो इस पास के गाउं में गुजरनी पड़ेगी पीना है अगर हर सेन उनों के साथ पी पीना है अगर हसीनों के साथ पी पीना है अगर नाजनेनों के साथ पी पीना है अगर जहीनों के साथ पी तुझको है कसम, तुझको है कसम, तुझको है कसम, ना कमीनों के साथ पी, पिना है अगर, हसीनों के साथ पी, पिना है अगर, ना जनीनों के साथ पी, पिना है अगर, जहीनों के साथ पी, कुछ को है कसन तुष को है कसन ना कमीनों के साथ पी कि पीना है अगर भंसीनों के साथ पी पीना है अगर ना दुमीनों के साथ की चाहर चीज वे दिल खंपुरत उदा मुचाहर शराब सब्दबो आफिर वाँ कौन सी चीज है जो हमों को जूर कर दे है जगा मानों ने दिये जो जख दिल के भर दे है एक तो रुद्रन के लिए एक दो आप नशी एक होटों की नाली एक मद्रा की प्यारी एक होटों की नाली पीना है अगर हर सीनों के साथ पी पीना है अगर हर सीनों के साथ पी पीना है अगर ना जनीनों के साथ पी पीना है अगर जहीनों के साथ पी पीना है अगर ना जनीनों के साथ पी कि लृजज दे पीना है अगर झाली प्यार हपीकर बाब की सब कुछ अपसाना आज में जीता है जो दिद गिल को जाना वक्त है चांटी सोना गरे कल का क्या रोना किसी कल की थातिर तू आज की रात न खोना किसी कल की थातिर तू आज की रात खोना गर पीना है तू घर पीना है तू थोड़ा थोड़ा पी, कंगंम की, जाध मत पी कभी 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 की पीना है अगर हटीनों के साथ पी पीना है अगर हरीनों के साथ पी तुछको है मसम् ना कमीनों के साथ पी पीना है अगर हसी इनों के साथ पी पीना है अगर ना जनी इनों के साथ पी तुमने मेरे आदमी जागीरा को बक्रे जाने से बचाया हम बहुत खुश हुए बस इसी तरह सुरज के साथ प्यार का नाटक रचाती रहा हूं फिर तुम्हे किसी बात की तकलीब नहीं होगी ना रहने की ना खाने की और ना पैसों की नहीं नहीं मैं ये नहीं कर सकती ये बात तो तुम पहले भी कह चुकी हो हाँ कही थी लेकिन जो आप कह रही हूं वो करके दिखाऊंगी मुझे ना सुनने की आदत नहीं समझे अंटी आंटी अरे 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 बड़ा प्यारा बच्चा है वही क्या नम है बिटी तुम्हारा बिट्टू एंथनी बिट्टू एंथनी वैनिशा आजकल शहर में बहुत गुंड़े आए हुए हैं बच्चे उठा ले जाते हैं समाल कर अगने से जो बटी अरे पगली तुमने तो बच्चों की तरह रोना शुरू कर दिया हां एक भाई तो पहले ही खोड़ चुकी हूँ परती हूँ कोई मुझसे मेरा दूसरा भाई में चीग ले जीता पदमाशों के हाथ अभी तक इतने मजबूत नहीं होए कि तुम्हारे भाई की गर्दन तक पहुंच सकें लेकिन अब तुम लोगों का या रहना ठीक नहीं इसलिए आज से तुम मेरे घर पे रहोगी नहीं भाईया मोद तो एक बारी आती है लेकिन मैं चाहती हूँ जब भी वाए तब उसके सामने कोई कायर नहीं बलकि तुम जैसे बहादुर भाई के बहन खड़ी हो करें है जाबर साथा वनीशा इंस्पेक्टर सूरज को अपने प्यार के जाल में फासते फास ते कहीं खोड़ मिल्बे आद्मी के अकल घृटनों में होती है वह तो सुना था लग तुम्हारी अकल कृटनों भी नहीं जागे रहा, खत्रा मुझे वैनिशा से नहीं, बल्के उस फोटोग्राफर लड़की गीता से है, जिसे आज तक तुम भी मेरे रास्ते से नहीं हाटा सके जावर सहाब, आज या तो वो लड़की जिन्दा रहेगी या फिर मैं गुड, तैट इस पेरिट ये लड़की, बाकी बाकी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि मैं बहुत तो एक बारी आती है लेकिन मैं चाहती हूं जब ही वाए तब उसके सामने कोई कायर में बल्कि तुम जैसे बहादुर भाई के बहन खड़ी हो कर दो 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 आप पुले मेरो बोल्च अगी राकार मुझे ने मालू बता ने मालू हुआ कर बुद्द जागी राकार मुझे ने वालू जागी राकार मुझे ने वालू है हाई जावर्ण साथ इंस्पक्टर सूरज ने हमारे कलूपर वाले गडावन पर शापा मार दिया है और मुझे ने यूवर्ण वो जागिरा की तलाश में है जाबर साफ पुलिस इस्पेक्टर सुरेज ने हमारे शराब की गुदाब में हाग लगवा दी और वो जागिरा की तलाश में है अब को जाटे पर शाबा मार उसे इतनी जल्दी खबरा गया हो जाबर ये सिल्सला उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक मैं अप्टी बेहन के खुन का बदला नहीं ले लेता फैसला तुम्हें करना है जाबर चाहो तो जागिरा को बचा सकते हो या अपने काले धंदे की जागिर को यू पास्टर व्यू पास्टर तेख रहा हूं, तुम अिसी दुनिया के जनिमें इनसान हुआ आस्मान से थूत्रय फरिष्टे हो हाँ हा हाँ बैंड ने तुम्हे डाकु बना दिया था, चेल ने तुम्हे शायर बना दिया ich कावी अच्छी शारी वारी करने लगयो शायरी नहीं कर रहा हूं, सच कर रहा हूं क्या रिष्ता है तुहारा मेरा कुछ रिष्टे भगवान बता है कुछ इंसान बनाता है जल्दी करो जल्दी सिगाडी में बैट ज़ाओ इस दिन का इंतजार मुझे कई सालों से था कि मैं बाप बेटे को फिर से मिला दूँ आज से हम दोनों साथ में रहेंगे ने ऐसे नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता डरता हूं मेरे बीते वे कल की परशाया सूरज के आने वाले कल पर नपड़ जाए मुझे ड़ लगता है चान पर धबा ज़रूर है लेकिन वह साया पैदा नहीं हुआ जो सूरज के माते पर लग जाए फिकर मत करो जनेल दुनिया सूरज को तुमारे नाम से नहीं मेरे नाम से जानती है और मेरा पीता हुआ कल उतना युजूल है जितना कि आज आज से तुम जन्याल नहीं चस्पाल हो मेरे दोस्त मेरे भाई सर दियाईजी साब का फोन आया था कि आप फोरन बिलास्पूर के लिए रवाना हो जाईए वहां दंगा फसाद हो गया है ओके चस्पाल यह मेरे घर का अड्रेस है तुम चलो मैं आता हूँ बाबा कहां जा रहें आप यह इस पते पर जा रहा हूँ मैं वहीं तो जा रहा हूँ आये न मैं आपको छोड़ देता हूँ आये न बाबा आये आप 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 वीश साल पहले तुमने इसी तरह मुझे एक लात मारी थी फर्क सर्फ इतना है कि वो तुम्हारी आखरी ठोकर थी और ये मेरी पहली ठोकर है क्यों पेचाना नहीं जर्नेल मैं तुम्हारा पुराना वफादार साथी जुरावर तुम्हारे नमक का हक अदा किये बगेर कैसे मर सकता हूँ सर्थार सर्थार वो सर्थार तु कपका मर चुका जर्रावर कपका मर चुका मर चुका है मगर तुम्हारा पेटा इंस्पेक्टर सूरज तो अभी तक जिन्दा है तुझे तुझे कैसे मालूम के सूरज मेरे बेटा है कैसे मालूम यह सब मैने अपने मरहूम मालिक से सीखा जिसे मैने ही मार डाला और इसकी सारी चायदाद पर कबजा कर लिया भगवान उन्हें जन्नत नसीब करे उनका कहना था के दुश्मन को कभी गोली से मत मारो उसका जीना अराम कर दो वो खुद बेखुद मर जाएगा अगर तुने मेरे बेटथे की तरवाग उठा कर देखा का तो मैं तुछ जो जानथा लूँगा और फिर तुम से मिलने से पहले वो खुद अपने आपको भासी लगा लेगा फिर तुमारे 20 साल की तपस्या का क्या होगा सुर्दौर सुर्दौर अगर मेरे खुन से तेरी प्यास बुच्टी है तो मेरी जान ले ले कि अगर मेरे अराह और आम मेरे यह जोह जोगे लेक्र अच्वा करना components अगर मेरे मरे बेटे कर आद लिए तूम कहते हो दूना ही और अपने उस धानेतार से कहते ना आज के बाद जाबर की दुनिया में च्छांकने की कोशिश ना करे वरना शहर की किसी कली में उसकी लाश लावार इस पड़ी में लेगी जोड़ो इसे मेम साफ मेम साफ सुरे सुरे रात को आया नहीं बहुत सुरूरी काम था कि अरे तुमिया बुद्ध बने क्या बैठे हो अरे सुनो आप पेटे को मिलाया की नहीं जी वो सुरे रात को लेता है कि क्या बात है रात इसल और हम मिलो यह हमारे भाई जस्पाल सिंग दे अरे नमस्ते नहीं बेवगूफ इनके चर्णों की धूलो और अपने माते पर लगाओ यही वह धूल है जो सितारे बनकर आज तुम्हारे कांदे पर चमक रहे हैं कि अधर कि यह बहुत मान इंसान है तेरे कांदे के सितारे मेरी चर्णों की धूल से नहीं बलके इस इंसान की मैनत के लगा हुए सितारे इनके हमेशा पूजा करना बेटा हमेशा पूजा करना बेटा अख़वारों में तेरी बहादुरी के कांदे पड़े लोगों की जबानी से बहुत खुशी हुई सुनकर अगर बेटे तुम्हारी जिंदगी के रास्ते में कुछ खतरनाक दुश्मन ऐसे हैं जो कमान जस्पाल मेरे बेटे को बुजदल मत समझाओ यह हक तुफान से ठकरा सकता है और यह मत भूलो जस्पाल इस पर एक का नहीं तो पापों का आश्रवाद है राइट संद राइट डैड ओकी डैड मैं ड्यूडी पर जा रहा हूं हाँ चाओ नमस्ते अच्छ बेटे जादी तो कर देनी चाहिए मगर भाया से कौन लड़की शादी करेगी करेंगी मैम साब हलो सूरज तुम्हें मेरा नाम कैसे मलूँ जब मुझ जैसे कोई लड़की किसी हैंसम लड़के को चाहती हो तो उसका नाम पता हांदान सब पता कर लेती है तुम्हारा नाम क्या है हुआ है तुम तो नाम ऐसे पूछ रहो जैसे किसी चोर से कुछ बन रहे हो लड़की से नाम ओसे थोड़ी इसादल फर कैया जाता है एक बहुत रुमैंटिक जगा हो एकमिस्फियर भी बहुत रुमैंटिक हो और मैं एक्तम अकेली बैठी हूँ और तुम खुब बंधन के आते हो और पूछते हो तेरा नाम क्या है मिली गए हो तो कहे तो क्या दिल का पैगाम है कहना तो कुछ भी नहीं है बस चाहत का पैगाम है मिली गए हो तो कहे दो क्या दिल का पैगाम है अज कहना तो कुछ भी नहीं है बस चाहत का पैगाम है तेरा नाम क्या है तेरा नाम क्या है तेरा नाम मैंने अपना बताया तो तुझी घर का पता चल जाएगा घर का पता चल जाते ही मेरी घलियों के चकर लगाएगा चकर में डाल के हमको तुम तीछा चुडाने लगी हो पाखे लडा के हमसे क्यों आखे चुडाने लगी हो प्यार की पहली नगर का कैसा ये अंजाम है तेरा नाम क्या है पतुछे का क्या है पता बताओगे न अपना हम कैसे तुम्हे ढूंड़ पाएंगे आज मिली हो ये तुपाक से कल कैसे तुम्हे मिल पाएंगे थोड़ा तुम्हें तरसाएंगे फिर हम जरा पास आएंगे सच्छी हो तुम्या के छूटे सहले तुम्हे आजमाएंगे सच्छी मुहाबत का मेरी कैसा यही नाम है रे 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 रा नाम क्या है पतिछे काम क्या है मिलती हो दुनिया के मिले में कभी मिलना हमें तुम अखिले में मिलती हो दुनिया के मिले में कभी मिलना हमें तुम अखिले में पता है अकेले में तुम क्या को रोगे बहुत देर तक घर पे जाने न दोगे करना तो कुछ भी नहीं है बस शादी का पैगाम है रिरी रिरी तेरा नाम क्या है तुझे का क्या है रिरी तुझे का क्या है रिरी तेरा नाम क्या है तुझे का क्या है रिरी तेरा नाम क्या है तुझे का क्या है वो तेरा नाम क्या है क्या है वो तुछे काम क्या है वो तेरा नाम क्या है गुड़ मॉर्निंग सर आपने जो हमका फिल्म रोल ड्वेल्प करने को देल रहा उका फोटो आएगवा आएए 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 इंस्पेक्टर साहब आप हमारे घर आए खुदा की खुद्रत है अरे आपने क्यों तकलिफ की हमें बुला लिया होता जावर इसे पैचारते हो इसे पैचानना मुश्कल है अब क्या ख्याले पसीना पहुच लो जाबर शायद तुम्हे कुछ याद आजाए मैं याद कर रहा हूँ इंस्पेक्टर साहब की इतनी बड़ी रकम मैं हमेशा चेक से दिया करता हूँ लैक का पैसा रखने वालों के यहां आजकल बहुत रेड्स होती हैं यकिन मानी इंस्पेक्टर साहब मैं इस इंसान को तो जानता तक नहीं जाबर यह वही आदमी है जिसने आंथनी को मारा था और इसी ने गीता की जान ली है जरूर ली होगी आदमी शकल से खुनी लगता है और यह खुनी तुम्हारा ही आदमी है जाबर हेएंस्बेक्टर सहाब आज कल साइंस इतनी तरक्ची कर ली किष्यका चेरा किषी की चेहरे पर भी लगाया जा सकता है वैसे आप ये थाबित नहीं कर सकते कि इसे रुपे मैंने कीता का खून करने के लिए और आप ये भी थाबित नहीं कर सकते कि ये आदमी मेरा है सर एक लड़की ये प्रेजन्ट आपके लिए दे गई है प्रेजन्ट हलो इंस्पेक्टर जो रुमाल तुमने मुझे दिया था पसीना पोशने के लिए अब खुद इस्तिमाल कर लो वाइदेवे मेरा तौफ़ा कैसे लगा इंस्पेक्टर साहब बहुत खुबसूरत लेकिन मेरी एक बाद एक मिनट मैंने अपनी अभी बात खत्म नहीं की इंस्पेक्टर साहब तुम एक छोटी सी तस्वीर लेकर आये थे ये थाबित करने के लिए कि जागिरा मेरा दोस्त है हाहाहा अब मेरे तौफ़े के बाद तुम ये थाबित नहीं कर पाओगे कि तुम मेरे दोस्त नहीं तो ये चाल तुमने मुझे फांसने के लिए चलिये क्या करो सूरच जब से तुम मेरे इलाके में आये हो मसली का काटा बन गया हो और अब इस डोर को काटे बिना कोई चारा भी तो नहीं लेकिन एक बाद आ रहा अगर तुम्हारे डिपार्टमेंट वालों ने ये तस्वीर देख ली तो तुम्हारा प्रमोर्शन नहीं डिमोर्शन हो जाएगा और अगली मुलाकात में तुम मुझे हवलदार की वर्दी में नदर आओगे हाहाहा अपनी काम्यावी पर बेवकूफ असते हैं जाबर वैसे कभी-कभी बेवकूफ अकलमंदी का भी काम करते हैं तुमने मुझे ये तस्वीर भेजकर अपनी अकलमंदी का सबूत दिया लेकिन अपनी जबान खोलकर बेवकूफ बन बैठे अगर मुझे कुछ हुआ जाबर तो जो काटा तुम मेरे ले तयार कर रहे हो वो तुम्हारे गले में होगा क्यूंके मैंने तुम्हारी सारी अपनी बातें रिकॉर्ड कर ली है विट्टू विट्टू मनेशा इंस्पेक्टर सूरत से दोस्ती कहां तक पहुची कहिए क्या करना है मुझे क्या करना है मुझे दो दिन बार शिवरात्री है फुश्यों का त्योहार जिसमें हर आद्मी रंग और भंग के नशे में चूर होता है मैं चाहता हूं इस बार सूरज को ऐसा नशाचड़े जो कभी न उत्रे मतलब इसके दो चार कत्वे सूरज की भांग में मिला दो लेकिन यह तो जहर है तुम्हारे हाथों पीएगा तो इसे अम्रित लगेगा नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती मैं सूरज से प्यार करती प्यार तो तुम बिट्टू से भी करती हो जो इस वक्त मेरे कब्स में है सही सलामत सब्सक् Personen सब्सक्रण घर사 सब्सक्त सब्सक्राइ सब्सक्राइ मैं मैं जीले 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 हर पल प्यार पे जीले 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 हर पल प्यार पे जीले जाने हो जाए कब क्या बता है किसे जीले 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 हर पल प्यार पे जीले सूना मैं सूना तू कस के तो देख ले चांदी जिवाओं में बसके तो देख ले इसे पहली की पिटी में मिल जाए हूं प्यार कर ले सनम सोना में सोना तु कसके तो देख ले चांदी जिवाओं में बसके तो देख ले इसे पहली की पिटी में मिल जाए हूं प्यार कर ले सनम सोना में सोना तु कसके तो देख ले पिन हम ये साटेश रे कि से ले अहिंगी ओू से ले खारू जयार ऻू ले ये सक च्से ले सॉदवीं सोना में में मिल जाए हूं सोना में सोना में आव टू ठीका व्रभू पुष्बू के जैती जवानी उड़ी जाए जवानी तो क्या जिन्दगानी उड़ी जाए पुष्बू के जैती जवानी उड़ी जाए जवानी तो क्या जिन्दगानी उड़ी जाए इससे पहले दूआ बनके फोजाए हों प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनम सोना में सोना जवान जिले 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 अबल प्यार से जीले जाने हो जाए कब कब पता है किसे जिले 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 अर्फल प्यार से जीले मैं तेरी तू मेरा अर्मान है मैं जिसम तू मेरी जान है मैं जिसम तू मेरी जान है इसे पहले के जां से गुजर जाए को प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनुम, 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 प तराजू के एक पलड़े में मेरी मुहपत थी, दूसरी में मेरी पहन का चिराग बिट्टू बिट्टू की जान बचाने के लिए, मैंने अपनी मुहपत को दाव पर लगा दिया मैं तुम्हारी कुनेकार हू सुराज, मुझे जो सजा देना चाहो देदो मैं उफ तक नहीं करूँगी बच्पन से लेके आज तक मुझे सिर्फ एक चीज सिखाई गई है के गुनेहगार को सक्स सक्स सजा दी जाए और तुम्हे भी सजा जरूर मिलेगी सजा जरूर मिलेगी मुझे सिर्फ इतना बता दो कि जावर ने उस मासूम को कहा कैद कर रखा है अजनता अपार्टमेंट के बेस्मेंट में बेस्मेंट कर आपकर दिर्फॉ हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 झाल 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 तुमने बाप का फर्ज अदा कर दिया है सुरज को जनम जरूर तुमने दिया है उसमें आप के अद्वाइटे आज और तुमने आज के दिन तो ना हुई नहीं सकती आज आपके बेटे की शादी होती तो मैं तो ददद किलास पि ले था धान पी ये ना आज और रलाए लाओ ये आज आज खे लाओं आज शांजि़े आज आज शुखं़े आज राई आज क जर्नेल सिंग, कमिशनर सहब ने अपने बेटे बेटी और खानदान की तारीफ में तो बहुत कुछ कह दिया लेकिन ये बताना भूल गए कि उनके खानदान का तालुक चोर और डाकों से भी है याँ क्या कह रहें संदी जी, ये मेरा भाई है, ये जर्नेल सिंग नहीं, ये जज़पाल है आपकी यादास कंदोड हो सकती है, मेरी नहीं आज से बीस बरस पहले ये शक्स मेरी अदालत में लाया गया था और इसे सजा मैने सुनाई थी नहीं है यह बात नहीं है आपको जरू कोई धोका हुआ थोका हुआ नहीं बलकि अब आप धोका देने की कोशिश कर रहें आप अपनी बेटी के लिए कोई ऐसा खांदान ढूड़िये जो जर्नेल सिंग और जस्पाल में फर्क महसूस ने कर सके हम आपके साथ रिष्टा हो जाए दिए हटो कि चलिये कि यह आदमी कौन है डैडी हर सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं है सुरज लेकिन इस सवाल का जवाब देना बहुत जरूरी है डैडी कि यह आदमी कौन है जिसकी वज़े से आपने अपनी बेज़ती बरदाश्त की मेरी बेहन को बरबाद देखकर भी अब चुप रहे हमारे खानदान को गाली दी गई फिर भी आपने कुछ नहीं का बोलिए डैडी यह आदमी कौन है मैंने खाना कि यह मेरा भाई चस्पाल है डैडी आप मेरे सर पर हाथ रखकर काजम खाई और कहिए कि यह बात जूट है सच नहीं मैं तेरी काजम खाता हूं कि जिस तरह तू मेरा बेटा है उस तरह यह मेरा भाई है हाँ चरनेल इस खर के तुछ पहलूगे नपैसा में अगर तुछ घर की पहलाई चाहता है तो चला जाए आसे चरनेल सिंग्ग आखिर तू अपनी जात पर उतर आया ना इससे पहले कि मैं तुझे धक्के मार कर भार निकाल दू यह बता तू मेरे कमरे में क्या करने आया था क्या हुआ सुरेज क्या थे बहिया मत कावे से बहिया मा यह एक डाकू है और डाकू से हमारा कोई रिष्टा नहीं हो सकता सुरेज मेरी पहन की जिंदगी तो यह बरबाद कर चुका है मा इससे पहले यह कोई और तूफान खाड़ा करे मैं इसे इस घर में नहीं रहने दू आपको मेरी कासम आपने बाकी मुझे नहीं पचाना आपके बेटे ने ठीक पचान गी में के को जैस पाल नहीं मैं डाक और बाद कर जेड़ तूम लेगी का पैडे एक अच्टों को खार्नान से के अ हो सकतार एक के मेरा तुमारा कुर सब्स्तार नहीं मेरा तोरा को यरी से जीवे, को यरी से ली। कर दो कर दो कर दो जिती है कर दो कर दो कर दो परर दो जावर साहब और कब तक मुझे यहां चुपे रहना होगा और कब बाहर निकलूंगा मैं देखो जैसे तुम यहां से बाहर निकलोगे वो इंस्पेक्टर सुरज पागल कुट्टे की तरह तुम पर तूट पड़ेगा और फांसी का फंदा हम दोनों के गले में होगा फांसी का फंदा तो हमारे गले में जरूर होगा लेकिन जावर साहब जिन्दगी भर में यहां भी तो नहीं रह सकता जब तक जावर जिन्दा है तुम या नेर होगे मैंने तुम्हारी बाहर जाने का पूरा इंतिजाम कर दिया है यह रहा तुम्हारा पासपोर्ट और यह रही तुम्हारी टिकेट इसका मतलब आज ही मुझे भेश पदल कर इस देश से बाहर जाना पड़ेगा बैस सिर्फ कुछ दिनों के लिए ताकि कीता और एंथनी के गातिल को इंस्पेक्टर सूरज क्या उसका बाप भी नपपड़ सके इंस्पेक्टर सूरज आपका मुझी में जागी रह इस वक्त रामपुरा के खंडरों में चुपा हुआ है कि सुनिये आप को बोले है मैं तुम्हारा बंदसी बाप पुलू हूँ बिटे मेरे होते हुए तुम्हारी बीवी और बच्चों को कोई थकलिप नहीं होगी एंथनी को भी तुमने यही कहा था जा गेरा चिलाओ मत जाबर तुम तो वो शैतान हो जिसने अपने साथी की बीवी को भी नहीं छोड़ा लेकिन जाबर मैं एंथनी नहीं चागीरा हूँ अब तू नहीं जा सकता क्योंकि मेरा बेटा सूरज आके तुझे गरिफ्तार करेगा जरनेल तुम्हारा बेटा मुझे गरिफ्तार नहीं करेगा तुम्हें करेगा क्योंकि ये खुन मैंने नहीं तुमने किया है है ऐसा अबी नहीं सकता इसे हैं। ऐसा ही होगा जर्नल वरना तुम्हारी पीच साल की तपस्या का क्या होगा। वो राज जो तुमने अपने दिल में छुपा रखा है उसका क्या होगा। जब सूरज को ये पता चलेगा कि वो संग राम का नहीं तुम हगा वेटा है एक डाकू का तो क्या वपनी आपको पासे नहीं लगा लेगा तेली तुम तुम ऐसा नहीं करूगे ऐसा नहीं करूगे तुम इस से लिए तो कह रहा हो कि खुण मैंने नहीं है तुमने क्या है आपरे! चेको! सुरच! क्या क्या कर रहे हैं ताइड क्या कर रहे हैं ताइड लाइड सेलब्रेट माइसान मेरे बैटे ने एक हुआ ड़काइड को किर्फथार कर लिया कि खुष्ट रहे हैं और मेरे बेटे के सीने में मैडल लग जाएगा मैडल एक सिंदगी का मुआफजा एक मैडल कल इस घर में चिराख जलेंगे यह घर राशन हो जाएगा तोवारी जिन्दगी का सफर चमक उठेगा लेकिन जस तिये कीबादला तुम चमकोगे उस तिये में तेल नहीं किसी का खून होगा मेरी समझ में नहीं आता डैड क्या आपको एक डाकू से इतनी हमदर्दी क्यों है हमदर्दी हमदर्दी डाकू से नहीं तुम से हो रही है जिस मेडल को लगाने के लिए तेरी चाती बेचैन हो रही है कल उसी के पीछे का ऐसा दाग मिलेगा एक ऐसा दाग के सारी जिंदगी तू रोता भी रहा तो अपने आसों से उसे धोर नहीं सकेगा डाइड यह आप कौन से दाग की बात कर रहे हैं बहुत मुश्किल है बताना बेटे बहुत मुश्किल है मुझसे वह राज की बात कहीं नहीं जाएगी और अगर कह दिया तो तुमसे भी सुना नहीं जाएगा तुमसे नहीं सुना जाएगा बेटे नहीं सुना जाएगा टैट तुम सुनना चाहते हो तो सबसे पहले अपनी कलेजे को पत्थर का बना लो अपने दिल को लोए की तरह मजबूत कर लो क्योंकि मुझे डर है तो उस रास की बिश्चली से तुम्हार दिल जलकर प्राक्ष्ण बिजांस ऐसी क्या बात है टाइड तेरह जिसे तुम्हे प्यार करना था उससे तुमने नफरत कीजिसे गले लगाना था को ऋस दाऊ कि मार कर से बाद निकाल दिया जिसकी कदमों में तुम्हेश अपना सर रक्त था उसके गख में तुमने फांसी का भंडा पैना दिया को कई और नी बल्के बल्के तुम्हारा वंप रहे कि मैं अच्छी मेश हुआ है कर बूब कर दो chat बाबा चुम, हाँ बाबा आपका बाद ब deer बाद हाँ माँ врाब तुझे पता चलगे कर में तुरा बाब हूँ सुरेच बेटी बाबा तुझे बेटा बाबा मेरे बेचे हुए तुझे नियो बेटी तुम चले चले आईसी अगर अगर दुनिया को पता चल गया कि तुम सग्राम संग्की नियेक डाकू की बेटी हो तो तुमारी रुस्वाई होगी शर्म क्यों माने तुमारी बाबा, मुझे शर्म नहीं, फक्र है, कि मैं आपका बेटा हूँ बोजे सिर्फ एक मौका दीजे बाबा, कि मैं आपके माथे से वो दाग मिटा सकू बोलो बाबा, वो कुन है, बोलो बाबा, बोलो बाबा बाबा, तुम है मेरी मा की सौगंद मत बिटा मत उस देवी कसम मत दे मैं तुझे नहीं बता सकता नहीं बता सकता मैं तुझे बाबा अगर आपने मुझे नहीं बता है तो आपको फासी होने से पहले मैं अपनी जान दे दूँगा नहीं बिटा नहीं ऐसी बाद मत कर मत कर ऐसी बाद बोलो बबाबा, बोल वो खुनी का नाम, बोल बबाबा उसका नाम, उसका नाम है जाबर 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 की शतरन जी चालों से वजीर और बाच्छा भी मात खा जाते यह जर्नेल और उसका बेटा तो मामुल से प्यादे है जाबर अब तो तेरी मौद उतनी ही दूर है चितनी दूर मैं खड़ा हूँ इंस्पेक्टर, यह तुम्हारा पॉलिस स्टेशन नहीं जाबर का चक्रव्यू है जहां से तुम्हारा पाप चर्नेल भी बचके निकल नहीं पाया अरे तू क्या चीज़ है अरे बचल मैं याँ मैं। हला पुम्हारा अर्वाह बाल पैस झाल टो बाल एाल इद ऐ वार इड़ा इब बाल इपाल इब बात कि बाल इब बाल जाल इना पी तुर ज स्ट शुप टार इड़ाई जिड़्क रशना इड़ाई भी टेप कुछ़ितों ख सब्सारा पुच czहाए पा डिष्पय चाल x4 तुच czयाए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है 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 हुआ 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 है हुआ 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 कि इस्पेक्टर साब मैं मनने से पहले बाया देना चाहता हूं सर आप मेरा यकीन कीजिए जर्नेल से मुझ्रम नहीं है उसने किसी के खुन नहीं किया खुनी है तो जाबर इसका कोई थबूत है तुछ थबूत है सर मैं होस्पिटल से आ रहा हूं इंस्पेक्टर शर्मा ने अपने सारे गुना कबूल कर लिये हैं और यह भी बताया है कि जागीरा का खुन जाबर ने किया है जर्नेल ने नहीं यह रही उसकी स्टेटमेंट्स संगराम जैंग, इंस्पेक्टर शर्मा की स्टेट्मेंट की बुनियाद पर तुम जर्नायल सिंग को देल से निकालने की इजाज़त कोट से ले सकते हो थैंक यू सर्थ काल दोट दोट 1560 को दोटाु इसकरान। कालुक दोटेस्प का इ Pi फी उ एात स्वान। Babuá! Babuáre! Hey, Babuáre! Duruš, Beda! Baba! Baba... Baba! बेटा जिस बाप के लिए तुने बंदूक उठाई है उसको कानून ने माफ कर दिया है चल घर चल जब तक मैं जाबर का नाम और निशान नहीं मिटा देता मैं वापस नहीं आओंगा बाबा जाबर को सजा कानून देगा तो अपने हाथ में कानून मत ले बेटा अगर कानू होता तो आक को हाथ को गुनेगार नहीं ठेरा घए जबाबाँ का लुक्त नहीं आप एसी चले ज़ाओन उटारा है और तूज साथ ही चले टेपां तो आप यहसे ॏापकर मैं तुझे साथ ले कर जा घाँगा चल मेरे साथ वह कहता हो आब यहास्च चले जान नहीं के लि अपनी जान ने देगा, बेटा, बेटा, ने, बाबा, ने, बाबा, ने, बाबा, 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 बाबा हुआ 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 है हुआ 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 है मेरी पहन गीता को किसने माना था बोल मैंने तेरे गुनाहों की सजा मैं तुझे दूँगा जाबर हुआ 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 कि पुआ हुआ हुआ है कि अधिव कि यहीं वो स्वाज के नाम पर दपाए नहीं सुरज, कानून को अपने हादे मत लो, नहीं सर, बबबा, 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 बचा, बचा, सरा, जी, आसे तेरा बेटा, बूबबा, बबबा, बबबा, बबबा! झाल झाल